Ganja, Bhang, Charas, अफीम, हेरोइन और cocaine में क्या अंतर है, आज हम इस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम इन सभी ड्रग्स में बेसिक डिफरेंस जान लेते हैं। Ganja, Bhang, Charas ये तीनों कैनबिस नामक प्लांट से बनते हैं। अफीम, हेरोइन और मॉर्फिन ये तीनों ओपियम प्लांट से बनते हैं। वहीं cocaine कोका प्लांट से बनाया जाता है। अब देखते हैं डिटेल में। Ganja, इसे कैनबिस सटाइवा प्रजाति के मादा पौधे के फूल से तैयार किया जाता है। फूलों को तथा पौधे के ऊपरी भाग को क्रश करके सुखाकर स्मोकिंग के फॉर्म में सेवन किया जाता है। Bhang, इसे कैनबिस सटाइवा प्रजाति के नर पौधे की पत्तियों से बनाया जाता है। हरी पत्तियों को पीसकर पेस्ट बनाते हैं तथा इसे गोलियों के फॉर्म में तैयार किया जाता है। Bhang को सामान्यतः पेय पदार्थों जैसे दूध या मिठाई के साथ साथ मिलाकर सेवन किया जाता है। Charas, कैनबिस पौधे से तने एवं अन्य भागों से प्राप्त रेजिन, जो कि एक चिपचिपा पदार्थ होता है, उससे तैयार किया जाता है। इसको बनाना एक लंबी प्रोसेस होता है, इसीलिए इसकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। Charas को ही hashish या हैज भी कहते हैं। कैनबिस पौधे का सबसे ज़्यादा उत्पादन अफगानिस्तान में होता है, जो कि पूरे वर्ल्ड का 60 परसेंट है। इंडिया में मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड में इसका उत्पादन सर्वाधिक होता है। अब आते हैं ओपियम प्लांट पर। ओपियम स्ट्रॉ, इसका उत्पादन ओपियम पॉपी के सूखे पौधे को पीसकर बनाया जाता है। बीज के अलावा सभी पार्ट्स इसमें शामिल हो सकते हैं। इसमें मॉर्फिन की मात्रा काफ़ी कम होती है, लेकिन अगर कंसंट्रेट पाउडर हो तो उसमें मॉर्फिन की मात्रा ज़्यादा होती है और यह ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अफीम, यह एक सामान्य शब्द है जिसे सॉलिड, लिक्विड या पाउडर फॉर्म तीनों के लिए यूज़ किया जाता है। सामान्यतः ओपियम पॉपी से निकलने वाले मिल्की लिक्विड का ड्राइड पाउडर को अफीम कहा जाता है। हेरोइन, अफीम का दूध निकालने के लिए कच्चे फलों में चीरा लगाया जाता है, फिर इसे सुखाते हैं, इससे अफीम पाउडर प्राप्त होता है। अफीम में मार्फिन मिलती है। कंसंट्रेटेड मार्फिन से ही हेरोइन एवं अन्य ड्रग्स बनाए जाते हैं। हेरोइन का सेवन सामान्यतः इंजेक्शन के द्वारा किया जाता है। ओपियम का सर्वाधिक प्रोडक्शन गोल्डन ट्रायंगल एवं गोल्डन क्रेसेंट में होता है। गोल्डन ट्रायंगल में लाओस, थाईलैंड और म्यांमार आते हैं। वहीं गोल्डन क्रेसेंट में ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान आते हैं। इंडिया में इसका सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में होता है। Cocaine, इसे कोका प्लांट की पत्तियों से बनाया जाता है। यह सफ़ेद रंग का एक पाउडर होता है। कोका प्लांट साउथ अमेरिका में मिलता है, वहीं से सर्वाधिक मात्रा में इसका उत्पादन किया जाता है। Cocaine एक बहुत खतरनाक ड्रग है। इसके अधिक सेवन से मौत होने का भी खतरा बना रहता है। इनका सेवन सामान्यतः सूंघ कर किया जाता है, लेकिन इसे गम्स पर रब करके या इंजेक्शन के माध्यम से भी लिया जाता है। ड्रग्स का यूज़ मेडिसिनल पर्पस के लिए किया जाना अलाउड है और इसीलिए इनमें से कुछ का उत्पादन भारत में भी किया जाता है। मेडिसिन के रूप में इनका उपयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। इनके रेगुलेशन के लिए भारत में Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act 1985 बनाया गया है, जिसमें इसके गैरकानूनी सेवन या बिक्री के संबंध में अधिकतम 20 वर्ष तक की सजा निर्धारित की गई है।